Hello everyone, today our topic is conic section. Conic section के अंदर हम स्टडी करेंगे सर्कल की, पैराबोला की, हाइपरबोला की एंड एलिप्स की। तो ये जो हैं ये हमारे कॉनिक के पार्ट हैं। ये हमारा कॉन होता है और ये कोन के पार्ट हैं हमारे circle, hyperbola and parabola and ellipse. अगर हम सर्कल को बिल्कुल हॉरिजॉन्टली काटेंगे तो हमें मिलेगा सर्कल, है ना। सॉरी, कोन को अगर हम बिल्कुल हॉरिजॉन्टली काटेंगे तो हमें मिलेगा सर्कल, है ना। और अगर हम थोड़ा सा इस प्लेन में काट देंगे इसको तो हमको मिलेगा एलिप्स, ठीक है। ये मिलेगा हमको सर्कल, ये मिलेगा एलिप्स। और अगर हम इसको, इस कोन को कुछ इस तरीके से काट दें तो हमें मिलने वाला है पैराबोला। और अगर हम यहाँ से इसको ऐसे काटेंगे तो हमें मिलेगा हाइपरबोला। तो इसीलिए इसको बोलते हैं कॉनिक सेक्शंस, के हमारे कोन के ये सेक्शंस हैं और इनके बारे में हम स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं eccentricity की। जब भी हम किसी conic section के बारे में पढ़ते हैं, किसी भी कॉनिक के बारे में, तो हम उसकी eccentricity के बारे में बात करते हैं। इस वीडियो में हम टू द पॉइंट ही बात करेंगे। मैं आपको कोई भी डिटेल में या फिर डीपली कोई टॉपिक को नहीं समझाऊंगी क्योंकि एग्ज़ाम बहुत नियर है। हम इतनी डिटेल में कुछ भी नहीं कर सकते, हम वही करेंगे जितने चीज़ की हमें ज़रूरत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि जो eccentricity है इन तीनों के, चारों के अंदर क्या होगी। कई बार बहुत बड़ी सी इक्वेशन दे देंगे पैराबोला की या फिर सर्कल की, हाइपरबोला की, एलिप्स की, कि eccentricity बताओ कि क्या होगी, है ना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि सर्कल की eccentricity क्या होगी। सर्कल की eccentricity तो होती है ज़ीरो, ठीक है। और जो पैराबोला है उसकी eccentricity होती है वन, हाइपरबोला की होती है ग्रेटर देन वन और एलिप्स की होगी लेस देन वन।
और मान लो कि आपको सर्कल की बहुत बड़ी इक्वेशन दे दी, बहुत बड़ी, जिसको आप सॉल्व नहीं कर सकते, ठीक है, बहुत टाइम लग जाएगा सॉल्व करने के लिए और उसकी आपको eccentricity पूछ ली गई है। आपको पता है कि जनरल जो इक्वेशन होती है सर्कल की कुछ इस तरह से होती है। मान लो कि ये एफ की वैल्यू, जी की वैल्यू कुछ कॉम्प्लिकेटेड दे दी और उन्होंने बोल दिया कि आप हमें eccentricity बताओ सर्कल की कि क्या होगी। आपको पता है कि एक सर्कल की जितनी भी बड़ी इक्वेशन हो उसकी eccentricity तो ज़ीरो होने वाली है। तो अगर आपको इसकी eccentricity पता है तो आप बिल्कुल नहीं उलझेंगे, बिल्कुल नहीं जाएँगे कि हम कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करें, क्या करें, कैसे होगा, है ना। और इसी तरह से अगर आपको पैराबोला की eccentricity पूछी गई है तो आपको कोई फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है। जितनी बड़ी मर्जी इक्वेशन दे दी हो तो आपको जो टिक लगानी है वो वन पर ही लगानी है। उसके बाद बात आती है हाइपरबोला और एलिप्स की। तो इसको कैसे याद रखना है कि कौन सा ग्रेटर देन वन होगा और कौन सा लेस देन वन होगा। हाइपरबोला, हाइपर मतलब बड़ा, मतलब eccentricity बड़ी होगी इसकी वन के से, वन से, है ना। एलिप्स बोलने में ऐसा लग रहा है ना कि हाइपरबोला बड़ा है, एलिप्स छोटा है, तो ऐसे ही आप इसकी eccentricity को याद रख सकते हो कि हाइपरबोला की eccentricity greater than one and ellipse की eccentricity less than one, right. तो अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट सर्कल से, ठीक है। पहले हम डिस्कस करेंगे सर्कल के बारे में। तो सर्कल की जो हमारी सेंट्रल फॉर्म होती है वो कैसी होती है, x minus h square plus y minus k whole square equals to r square, है ना। और जो एच के होता है ये होता है सेंटर और आर जो है वो होगा रेडियस, राइट। उसके बाद हम बात करते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म की कि सर्कल की स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगी, स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ सर्कल। तो जो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ सर्कल है वो होगी x square plus y square is equals to r square, ये होती है स्टैंडर्ड फॉर्म। उसके बाद हम बात करते हैं कि जनरल फॉर्म ऑफ सर्कल क्या होती है। जनरल फॉर्म ऑफ सर्कल, तो जनरल फॉर्म ऑफ सर्कल जो है वो होगी x square plus y square plus two g of x plus two f y plus c equals to zero. तो यहाँ पर अगर हमने सेंटर देखना होगा तो वो होगा माइनस जी माइनस एफ, ये होगा centre of the circle, and radius जो होगा वो होगा under root g square plus f square minus c.